श्री शिवाय नमस्तु भ्यम श्री शिवाय नमस्तु भ्यम बारो महीने प्रदोष आती है बारो महीने शिवरात्री आती है प्रदोष को ही शिवरात्री का भावब बारो महीने आती है अगर वेपार महाँ चले दुख तकलिप जाजा हो कश्ट जाजा बहुत टेंशन जिन्दगी में चल रहा है कोई काम होई नहीं रहा है कोई दिक्कत ही दिक्कत है वेपार सही नहीं चल रहा हो कश्ट ही कश्ट और यहां तक कहें अगर बिमारी ने भी घेर रखा और बहुत पुत चिंदगी में दुख चल रहा, कहीं मत जाना, प्रतेक महीने प्रदोश आती है, हर महीने शिवरात्तरी प्रदोश आती है, एक लोटा पानी, पांच बेल पत्त, पांच बेल पत्त, एक शमी पत्त, पांच बेल पत्त, कांबे के लोटे में जल में डाल लीजिए, साथ तने अक्षत के, आखे अक्षत के डाल लीजिए, और प्रदोशकाल में, प्रदोशकाल जो शाम का समय होता है, प्रदोशकाल में भगवान शंकर के मंदिर जाकर पाओं में चपल पहन कर ना जाएए, घर में घीकत दिया लगाकर, कलश लेकर, शिव के मंदिर में चले जाएए, शिव मंदिर में दिया नहीं लगाना है, आपक अगर पती और पत्मी दोनों बेट कर जाब कर रहे हैं तो दोनों ओम नमस्चिवाई बोल सकते हैं अगर अगर अकेले बेट कर स्मिंट कर रही है तो नमस्चिवाई और पुरुश जब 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 जाब करें और पती पत्मी दोनों बेट कर जाब कर रहे हैं तो अमस्चिवाई बोल सकते हैं पांच वार तीन बार फात वार कुछ देर शिव के मंदिर में प्रदोस काल में प्रदोस की समय पर प्रदोस के दिन बेट कर शिव नाम का जाप करें जल का फात्र बाकिस घर में लिया और बड़े प्रेम से अगले महीं में फिर प्रदोस के दिन फिर प्रदोस काल में शिव क द्वारे जने, फिर बिंति करें, कहीं मत जाना, केवल शंकर की श्रण में जाना, उससे कहना, उससे निवेतनं करना, मुझे विश्वा से मेरे शंभुपर, इसकंद पुरान करती है, शिव महा पुरान करती है, अगर आप ने दो या तीन या चार प्रदोश ही कर लिये, तो म मेरा महंकाल बाबा आपकी जोली तो भर ही देगा खुशी है दो तीन चार बस बहुत पूरे साल की तो आप करना चोड़ना मत ही अगर बाबा देनी दे तो पूरा साल तो करना ही करना बीच में नहीं चोड़ना बना कई बार इस्तरियां सोचती हैं कि बीच में रजस्वला ध लिखा हुआ रेता है परदोष निशान लगा लो कि इस दिन मुझे जाना है शिव मंदेर नमन करना है अपनी दिल की बात बाबा भोले ना से कहना है अपने मन का बात मुझे शिव से कहना है बस बिचार कर लिया और मैं निवेदन तरूँगा जितने लोग जल चड़ाएंग और दिल से अगर आपने मांगा है तो बाबा आपको इतना धन तो जरूर देगा कि एक बार शिव महापुराण आप भी कराएंगे यह पक्ता बाबा इतना तो देगा यह विश्वास से कहता हाँ आपका मन है करना हो तो करो नहीं तो यहां तो हमारे यह तो शिव महापुराण की कथा करती तुमारा भाव पड़े ऐसा करो पर प्रदोष का जो नियम बताया है शंकर का अनमोधन जो बताया है शिव का इसमारन शंकर कर अनमोधन भाबा इतना तो जरूर देगा कि यह वार आप भीण्मत कर सकोगे कि मुझे श्यूकुराण जोरान है और शिव कराएंगे और शंकर कर नहीं देगा तो देंगा उपायों को जरूर करें क्योंकि यह अजमाई हुए सारे उपाय है जिन से आपको लापराप्त हो सकें परिवार और मित्रों के साथ जरूर शेयर करें जिससे वे भी इनका लापराप्त कर सकें धन्यवाद